सो गाइज, अगर आप अंग्रेजी बोलना सीखना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए बेस्ट है, जिसमें आप सीखेंगे could, should और would के सभी प्रयोग, इसका यूज कैसे किया जाता है, किस कंडीशन में किया जाता है। साथ ही साथ इन सभी के बीच आपको डिफरेंस भी पता लग जाएगा कि आप कब किस सिचुएशन में किसको यूज करेंगे। Could, could मीन्स सका या सकी, या फिर चाहे तो आप पाया, पाई भी कह सकते हैं, जिसका कि फॉर्मूला होता है सब्जेक्ट could वर्ब का फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। अब देखिए एग्जाम्पल क्या होगा, वो खाना खा सकी, तो सेंटेंस बनेगा शी could ईट फूड। अब देखिए यहाँ पर आपका could के बाद लग गया है आपका ईट जो कि फर्स्ट फॉर्म में है, और ये could आपका लग गया है जो कि आपका एक मॉडल वर्ब है। इसी प्रकार से आप आगे समझेंगे, हम लोग वहां जा पाए, we could go there, we could go there, हम लोग वहां जा पाए। इसी प्रकार से तुम उससे मिल सका, you could meet him, you could meet him, तुम उससे मिल सका या फिर मिल पाया, इस सेंस में आप यूज करते हैं। रवि अपना काम पूरा कर सका, Ravi could complete his work, Ravi could complete his work, इस प्रकार से आप सेंटेंस को बना सकते हैं could का यूज करके। आगे समझते हैं could be, जिसका मतलब होता है हो सकता था। मतलब क्या आप हो सकता था जब आप सेंटेंस में बोलते हैं तो एट द टाइम आप यूज कर सकते हैं could be का, जिसका क्या आपका फॉर्मूला होगा आपका सब्जेक्ट could be और उसके बाद आपका लग जाएगा ऑब्जेक्ट। आप देखिए एग्जांपल से आपको समझ आएगा कि आप कब हो सकता के लिए could be का यूज करेंगे और कैसा आपका एग्जाम्पल होगा। एग्जाम्पल है वह एक वकील हो सकता था, तो सेंटेंस बनेगा he could be an advocate, he could be an advocate, it means वह एक वकील हो सकता था। वकील का इंग्लिश आप लिख देंगे एडवोकेट। इसी प्रकार से वे लोग एक अच्छा खिलाड़ी हो सकता था, तो सेंटेंस बनेंगे they could be a good player. देखिए हो सकता था, कोई चीजें हो सकता था, वकील हो सकता था, एक अच्छा खिलाड़ी हो सकता था, एक इंजीनियर हो सकता था, डॉक्टर हो सकता था। इस प्रकार से आप एग्जाम्पल में कह सकते हैं जब आप इसका यूज करते हैं तो इस तरीके से आप सेंटेंस को बना सकते हैं। आकाश एक अच्छा डॉक्टर हो सकता था, Akash could be a good doctor, Akash could be a good doctor, इस पर से आप बना सकते हैं। तुम लोग स्कूल में हो सकता था, तो सेंटेंस बनेगा you could be in the school या फिर you could be in school, इस पर से आप बनाते हैं। देखिए यहाँ पर आपका सेंटेंस किस प्रकार से बना, किसी जगह पर आप हो सकते हैं या फिर आप बाजार में हो सकते हैं, मॉल में हो सकते हैं, स्कूल में हो सकते हैं, कोचिंग में हो सकते हैं, मंदिर में हो सकते हैं। इस प्रकार से आप अलग-अलग तरीके से सेंटेंस को बना सकते हैं।
आगे है आपका गाइस could have, जिसका मतलब होता है सकता था। सकता था के सेंस में आप यूज करते हैं, लेकिन आप इसका यूज करते हैं हाइपोथेटिकल एक्शन में, जो काम आपका होना था वो काम नहीं हो पाया, अब आप पछता रहे, रिग्रेट आपको हो रहा है, उसमें आप यूज करते हैं could have का, जिसका कि आपका फॉर्मूला इस प्रकार से लगता है। सबसे पहले सब्जेक्ट could have, इसके बाद आपका वर्ब का third form plus object. Example देखिए, वह नौकरी ज्वाइन कर सकता था लेकिन नहीं किया, अब नहीं किया तो क्या है उसके पास सिर्फ रिग्रेट है अभी, तो उसमें आप यूज करते हैं could have का। सेंटेंस बनेगा he could have joined a job, इस पर हो जाएगा। मैं बीए में अंग्रेजी ऑनर्स ले सकता था लेकिन नहीं लिया, नहीं लिया तो आप आगे बढ़ गया, अब मैं ले नहीं सकता, अब नहीं ले सकता तो क्या हो गया, मेरे पास बचा क्या, तो बचा सिर्फ रिग्रेट, पछतावा बचा। तो सेंटेंस बनेंगे I could have taken English honours in BA, इस पर से आपका हो जाएगा। हम लोग कल मैच जीत सकते थे, नहीं जीत पाए, हार हो गया, अब क्या है मेरे पास, रिग्रेट है। जब आपके पास रिग्रेट होता है, पछतावा होता है, आपके पास अपॉर्चुनिटी था कि आप कर सकते थे वो काम लेकिन नहीं कर पाया, अब नहीं कर पाया तो रिग्रेट बचा, रिग्रेट बचा तो आप could have से बनाएंगे। सेंटेंस बनेगा we could have won the match. अब कल लिखा हुआ है तो कल के लिए आप सेंटेंस के लास्ट में आप लगा सकते हैं यस्टरडे। सेंटेंस आपका इसी तरीके से कंप्लीट हो चुका है। आगे है आपके अमन के पास बहुत सारे पैसे हो सकता था लेकिन नहीं है, तो sentence Aman could have a lot of money. Aman के पास बहुत सारे पैसे हो सकता था। अमन could have क्या हो सकता था, तो बहुत सारे पैसे हो सकता था। सेंटेंस होगा a lot of money, it means बहुत सारे पैसे। आगे समझते हैं could have been, जिसका मतलब होता है हो सकता था, कोई चीज हो सकता था। कैसे हो सकता था, एग्जाम्पल से आप समझ पाएंगे। फॉर्मूला में आपका हो जाएगा सबसे पहले सब्जेक्ट could have, इसके बाद आप जोड़ेंगे बीन, ये बीन आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म के रूप में है, इसके बाद आपका ऑब्जेक्ट है। एग्जाम्पल देखिए, वह मेरा सबसे अच्छा दोस्त हो सकता था लेकिन उसने मुझे धोखा दिया। He could have been my best friend but he cheated me. आप देखिए क्या, he could have been my best friend, वो मेरा सबसे अच्छा दोस्त हो सकता था, लेकिन, लेकिन के लिए आप लिख देंगे यहाँ पर बट, उसने मुझे धोखा दिया, ही चीटेड मी, इस पर से हो जाएगा। अमन एक डॉक्टर हो सकता था लेकिन उसने सही से पढ़ाई नहीं किया। सेंटेंस बनेंगे Aman could have been a doctor but he did not study well. Sentence कितने अच्छे तरीके से बन चुके हैं, इस तरह से आप समझे तो सेंटेंस आप बना सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं। Then after you can speak English confidently because this is the way to speak English. आगे समझते हैं गाइस, आगे है should, जिसका मतलब होता है चाहिए, और इसका यूज करते हैं आप एडवाइस देने के लिए। आप इसे समझ सकते हैं कैसे इसे यूज करना है। एग्जाम्पल से पहले फॉर्मूला समझे, सब्जेक्ट होगा, should होगा और फर्स्ट फॉर्म होगा और ऑब्जेक्ट होगा। और जितना भी आपका मॉडल वर्ब है गाइस, सभी मॉडल वर्ब आपके जो होते हैं वो आपके Helping Verb होते हैं, इस बात को ध्यान रखना है। तो क्या ये should भी आपका Helping Verb है? बिल्कुल, ये भी आपका Helping Verb है। एग्जाम्पल देखिएगा, जैसे तुम्हें समय पर दवाई लेना चाहिए, एडवाइस कर रहे हैं कि तुम्हें समय पर दवाई लेना चाहिए, सेंटेंस बनेंगे you should you should take medicine on time. इससे बार से उसे अपने समाज के बारे में सोचना चाहिए, सेंटेंस बनेगा he should think about his society. Sentence बन चुके हैं। अमन को अंग्रेजी सीखना चाहिए, Aman should, Aman should learn English, Aman should learn English. Aman को अंग्रेजी सीखना चाहिए, आपको अंग्रेजी सीखना चाहिए, you should learn English. आपको बाजार जाना चाहिए, you should go to market. मुझे क्रिकेट खेलना चाहिए, I should play cricket. इस पर आप सेंटेंस को बना सकते हैं। रिया को रोज स्कूल जाना चाहिए, Riya should go to school. अब रोज है तो रोज के लिए आप सेंटेंस के अंत में लगा सकते हैं डेली, लिखिए Riya should go to school daily. आगे इस प्रकार से हो जाएंगे गाइस आपके Should be, जिसका मतलब हो जाएगा होना चाहिए, जिसका क्या आप फॉर्मूला लगाएंगे सब्जेक्ट Should be और ऑब्जेक्ट हो जाएगा। एग्जाम्पल होगा उ-, उसे अभी स्कूल में होना चाहिए, सेंटेंस होगा he should be in the school now, या फिर राइट now भी आप लिख सकते हैं। तुम्हें एक इंजीनियर होना चाहिए, सेंटेंस होगा you should be an engineer, you should be an engineer. तुम्हें एक इंजीनियर होना चाहिए, अभियंता होना चाहिए। अमन को खिलाड़ी होना चाहिए, Aman should be a player, Aman should be a player. Aman को एक खिलाड़ी होना चाहिए। इस बार से उन लोगों को पार्टी में होना चाहिए, पार्टी अटेंड करना चाहिए, इस पर से आप बोलते हैं। सेंटेंस होगा उन लोगों को दे लग जाएगा, they should be in the party. Sentence complete हो चुके हैं। इसी प्रकार से आप कई सारे सेंटेंसेस बना सकते हैं गाइस। अगर आप चाहें तो आप 50 प्लस सेंटेंसेस बना सकते हैं बहुत ही इजी वे में, और अधिक आप मेहनत नहीं भी करें, then you can speak. Should have, should have means पास होना चाहिए, जिसका फॉर्मूला लग जाएगा सब्जेक्ट should have और लग जाएगा आपका एक ऑब्जेक्ट। जो भी चीज आपके पास होना चाहिए वो आप ऑब्जेक्ट में दिखा देंगे। अब देखिए एग्जांपल, उसके पास एक कार होना चाहिए, सेंटेंस बनेंगे he should have a car, he should have a car, उसके पास एक कार होना चाहिए। रोहित के पास एक पेन होना चाहिए, Rohit should have a pen. A pen आपका क्या हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया, क्योंकि पास क्या है तो पेन है, पास क्या है तो कार है।
तुम्हारे पास एक किताब होना चाहिए, you should have a book. क्या है पास? तो एक किताब है, एक पेन है, एक कार है, एक मोबाइल है, एक लैपटॉप है, इस पर आप बोल सकते हैं। उन लोगों के पास बहुत सारे पैसे होना चाहिए, बहुत सारे दोस्त होना चाहिए, बहुत सारी किताबें होना चाहिए, इस पर से बोलते हैं। फिलहाल समझिए बहुत सारे दोस्त होना चाहिए। सेंटेंस होगा they should have a lot of friend, इस पर से आप बनाएंगे। आगे समझते हैं should have been, जिसका मतलब होता है होना चाहिए था। Formula subject should have been plus object. Example, उसे तो घर पर होना चाहिए था। अब कोई काम होना चाहिए था लगाना है, उसे तो घर पर होना चाहिए था। सेंटेंस होगा he should have been at house. घर पर it means at house. इस बार से तुम्हें तो जादूगर होना चाहिए था। सेंटेंस होगा you should have been a magician. You should have been a magician, तुम्हें तो एक जादूगर होना चाहिए था। अमन को तो पुलिस वाला होना चाहिए था। अमन को तो पुलिस वाला होना चाहिए था। Aman should have been a policeman. इस पर से आप सेंटेंस को बना सकते हैं। प्रिया को तो एक डॉक्टर होना चाहिए था। Priya should have been a doctor. इस पर से आप सेंटेंस को बना पाएंगे बहुत ही इजी वे में। कहीं पर कोई भी आपका कंफ्यूजन नहीं दिख रहा, because it is too simple guys. Would, would means आपका होता है ता ते ती, it means कोई काम करता, कोई काम करती, कोई काम करते, इस पर से फॉर्मूला आपका सिंपल रहेगा, सब्जेक्ट होगा, Would होगा, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होगा, ऑब्जेक्ट होगा। एग्जाम्पल, अगर मैं घर आता तो आपसे बात करता। कंडीशनल सेंटेंस से बनेगा if I came to house, अगर मैं घर आता तो मैं तुमसे बात करता, I would talk to you. इस पर जगह कोई काम करता तो बात करता, I would talk to you. इस पर से वो अंग्रेजी सीखता, he would learn English. इस पर से अमन एक पत्र जरूर लिखता, अमन Would श्योरली, श्योरली मतलब जरूर, राइट अ लेटर, एक पत्र लिखता। इस बार से तुम अपना व्यापार करता, you would do your business. Your business अपना व्यापार, इस पर से आप समझ सकते हैं, Would का यूज कर सकते हैं। आगे है आपका Would be, जिसका मतलब है रहा होगा, कोई काम कर रहा होगा। It means आप जो रहा होगा जो बताएंगे, यहाँ पर आप बताएंगे क्या पॉसिबिलिटी। और पॉसिबिलिटी आप कब कहते हैं, जब आप संभावना की बातें करते हैं, जब आप बताते हैं कि उसमें श्योरिटी नहीं है, बल्कि आप इमेजिन कर रहे हैं कि वो ऐसा हो रहा होगा, वो खेल रहा होगा, वो जा रहा होगा, वे लोग सब्जी बेच रहे होंगे, इस पर से।
आपका फॉर्मूला हो जाएगा, सबसे पहले सब्जेक्ट हो जाएगा, इसके बाद आपका Would be वर्ब का फर्स्ट फोर्थ फॉर्म हो जाएगा, इसके बाद आपका हो जाएगा ऑब्जेक्ट। एग्जाम्पल जैसे अमन अभी खेल रहा होगा, ये हम क्या कर रहे हैं, संभावना कर रहे हैं, बता रहे हैं, उम्मीद कर रहे हैं कि वो खेल रहा होगा। सेंटेंस होगा कि Aman would be playing now. इस बार से सचिन कार चला रहा होगा, सचिन, आप देखिए यहाँ पर आपका Sachin would be driving a car, Sachin would be driving a car, Sachin car चला रहा होगा। इसी प्रकार से प्रिया खाना पका रही होगी, Priya would be cooking food. यहाँ पर आपका जो भी वर्ब आएंगे सभी आपके फोर्थ फॉर्म में आएंगे, इस बात को ध्यान में रखना है। वो गाना गा रहा होगा, he would be singing a song. Singing आपका देखिए आईएनजी फॉर्म में है, it means आपके वर्ब के फोर्थ फॉर्म में है। इसी प्रकार से आगे हैं Would have, जिसका मतलब होता है आपका चुका होता। चुका होता के सेंस में आप यूज करते हैं Would have का फॉर्मूला, सब्जेक्ट हो जाएगा Would have plus verb का थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। देखिए अगर आपका would, should, could, can में कुछ भी रहे, अगर आपका हैव आ गया या तो आपका ऑब्जेक्ट आएगा या तो आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म आएगा। अगर वर्ब आएगा तो थर्ड फॉर्म में, अदरवाइज आपका ऑब्जेक्ट आएगा। इस बातों को आपको ध्यान में रखना है। अमन अंग्रेजी सीख चुका होता, सेंटेंस होगा Aman would have learned English. ये लर्नड आपका क्या है, वर्ब का थर्ड फॉर्म है। तुम वहां अभी पहुंच चुका होता, सेंटेंस होगा you would have reached there now. वहां मतलब देयर, अभी मतलब नाउ। इससे बाहर से रवि अपना काम कर लिया होता, Ravi would have done his work. His work means अपना काम, किसका काम, रवि का काम। थर्ड पर्सन है इसलिए आपका एडजेक्टिव जो है थर्ड पर्सन के अनुसार सिंगुलर लगा हुआ है हिज। वे लोग मैच खेल चुके होते, सेंटेंस होगा they would have played the match. They would have played the match, वे लोग मैच खेल चुके होते। इसी प्रकार से आप आगे समझते हैं Would have been, जिसका मतलब होता है होता। होता के सेंस में आप यूज करते हैं, जिसका क्या आपका फॉर्मूला लग जाएगा सब्जेक्ट Would have been, इसके बाद आप लगाएंगे एक ऑब्जेक्ट। देखिए एग्जाम्पल, वह एक अच्छा खिलाड़ी होता लेकिन उसने मेहनत नहीं किया। सेंटेंस होगा he would have been a good player but he did not struggle. Struggle आपका हो गया आपका मेहनत, मतलब कि आप संघर्ष बोल सकते हैं। मैं अभी एक डॉक्टर होता लेकिन अमेरिका पढ़ने नहीं गया। कोई चीज होता अब नहीं हुआ, या फिर मैं कोई चीज एक लंबे समय से होता, इस सेंस में आप, आप Would have been का यूज करते हैं। कोई चीज एक लंबे समय से होता आप वहां पर Would have been का यूज करें, या फिर कोई चीज में होता लेकिन किसी कारणवश नहीं हो, इस पर से तो सेंटेंस होगा I would have been a doctor but I did not go to America to study. इस पर से आपका सेंटेंस बन जाएगा। वह मेरा सबसे अच्छा दोस्त होता लेकिन उसने मुझे धोखा दिया। सेंटेंस हो जाएगा he would have been my best friend but he cheated me. Sentence आपके कंप्लीट हो चुके हैं। So guys thanks for watching, that's all for today.